नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है शुभम एंड गाइस आप लोगों का स्वागत है एक बार फिर से मेरे यूट्यूब चैनल पर। सो फ्रेंड्स, आज के इस वाले वीडियो में मैं आप लोगों से बात करने वाला हूं कि अगर आप लोगों को अपने iphone में कोई भी कस्टम ringtone लगानी है या फिर कोई भी ringtone लगानी है जो आपको पसंद है वो अपने iphone में आप लगाना चाहते हो तो आप इजीली लगा सकते हो। बहुत सिंपल है, जैसा कि मैंने यहाँ पे लगा रखी है, आपको दिखाता हूँ। सिंपली मैं यहाँ पे सेटिंग पे क्लिक करूँगा। सेटिंग्स पे आप देखो यहाँ पर साउंड एंड हैप्टिक्स में यहाँ पर रिंगटोन्स के अंदर मैंने यहाँ पर दो रिंगटोन्स को ऐड कर रखा है। तो ये दो रिंगटोन्स आप भी ऐड कर सकते हो, मतलब कितने भी कर सकते हो। पहले मैंने यहाँ पे दो ही कर रखी है, तो आप इस तरीके से ringtone को ऐड कर सकते हो। मैं आपको दिखाता हूँ कैसे करना है। सिंपली आप लोगों को कोई भी ringtone है जो आपको पसंद है वो आप डाउनलोड कर लो, किसी भी ब्राउजर से आप डाउनलोड कर लो। आप लोग की जो भी आप डाउनलोड करोगे वो आपकी फाइल्स के अंदर सेव हो जाती है, ठीक है, इस तरीके से होता है। बट अगर आप लोगों ने किसी से ली है, मतलब कि आपने किसी से रिसीव करी है WhatsApp पे या फिर किसी भी मेथड से, जैसे मान लो कि WhatsApp से कर देता हूँ एंड मैंने यहाँ पे एक ringtone ले रखी है। सिंपली मैं इसको क्लिक करता हूँ, यहाँ पे ओपन करता हूँ, तो आप लोगों को जो आप फाइल जो ओपन करोगे इस तरीके से, यहाँ पर क्या आपको शेयर का बटन मिलेगा। शेयर का बटन मिलेगा ऊपर की तरफ या फिर नीचे की तरफ आपको शेयर का बटन मिलेगा। सिंपली क्लिक करो, यहाँ पर इसको सेव कर दो, सेव टू फाइल्स के अंदर, ठीक है। इस तरीके से आप क्लिक करोगे। इसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली ऊपर की तरफ सेव का ऑप्शन मिल रहा है, सेव के ऑप्शन पे यहाँ पे क्लिक करो। अब मेरी यहाँ पे ऑलरेडी फाइल पड़ी हुई है तो मैं यहाँ पे सिंपली इसको रिप्लेस कर दूंगा, क्योंकि यहाँ पे रिप्लेस का ऑप्शन दे रहा है, तो मैं इसको रिप्लेस कर देता हूँ ताकि वो फाइल सेव हो जाए एंड आपकी फाइल जो है सेव हो जाएगी इस तरीके से। एंड आपको एक एप्लीकेशन की रिक्वायरमेंट है जो आपके iphone में ऑलरेडी डाउनलोड होके ही आती है, गैराज बैंड। सिंपली इसको ओपन करोगे आप लोग। ओपन करने के बाद क्या होगा कि आप लोगों के सामने बहुत सारे ऑप्शन आएंगे। आप लोगों को यहाँ पर सिंपली ऑडियो रिकॉर्डर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट कर लेना है, ठीक है। यहाँ पे सिंपली इसको क्लिक करोगे एंड ये ओपन हो जाएगा। तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद क्या होगा कि सिंपली यहाँ पे देखो, यहाँ पर आपको सिंपली यहाँ पे ओके करना है। ओके के बाद आपको यहाँ पे ध्यान रखना है कि जो ऑप्शन है आपका ये बीच में सर्कुलर वाला, ये क्लीन पे सिलेक्टेड हो, क्लीन पे सिलेक्ट करना है। इसके बाद आपको ये ब्लू वाला आइकन दिख रहा है, इसको बंद कर दो यहाँ पे क्लिक करके, ठीक है। इस तरीके से बंद हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे व्हाइट जो बॉक्स वाला ऑप्शन है यहाँ पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक करोगे जो आपके यहाँ पे बार्स ओपन हो जाएंगे, जैसे माइक वाला होगा। यहाँ पर आप बार्स को एडजस्ट भी कर सकते हो। सिंपली आप लोगों को यहाँ पे प्लस के आइकन पे क्लिक करके आप लोग बार को बढ़ा सकते हो, मतलब जो आपका म्यूजिक है उसमें कितने लॉन्ग टाइम आपको रखना है, ये सब चीज़ें आप एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ से कितना लंबा म्यूजिक रखना है तो आप यहाँ पे रख पाओगे। सिंपली डन कर देंगे यहाँ पर। एंड यहाँ पर इसके बाद आपको सिंपली सर्कल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन खुल जाएगा, यहाँ पे फाइल्स पे सेलेक्ट कर लेना है। फाइल्स पे सेलेक्ट करोगे आप लोगों को इस तरीके से फाइल दिख जाएंगी। अगर यहाँ पे नहीं दिख रही है तो आप लोगों को simply browse item from files app पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपको फाइल दिख जाएगी जो आपने ऑडियो डाउनलोड किया था या फिर जो रिसीव किया था। सिंपली क्लिक करोगे एंड वो फाइल आपकी यहाँ पर ऐड हो जाएगी। कुछ सेकंड्स लेगी बट ऐड हो जाएगी। ऐड होने के बाद आपको यहाँ पर फाइल को सेलेक्ट करना है, लॉन्ग प्रेस करना है एंड उसको ड्रैग करके अपने इस वाले ऑप्शन पे यहाँ पर रख देना है। अब यहाँ पर रखने के बाद आप इसे एडजस्ट कर सकते हो, क्रॉप वगैरह कर सकते हो, छोटा बड़ा कर सकते हो, जो भी आपको चाहिए वो आप अपने हिसाब से देख लेना, ठीक है। इसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर ऑप्शन आएगा जो आपको सेव करना होगा। तो सेव करने के लिए सिंपली यहाँ पे क्लिक करना है एरो पे, यहाँ पर माई सॉन्ग्स पे क्लिक कर दो एंड ये सेव हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे सिंपली इस वाले ऑप्शन पे लॉन्ग प्रेस करना है, मतलब आपकी आइटम है उस पर लॉन्ग प्रेस करो एंड यहाँ पे शेयर पे क्लिक कर दो एंड यहाँ पर ringtone पे क्लिक कर दो। ringtone पे क्लिक करने के बाद आपकी जो ringtone है उसका नाम देना होगा आपको, जो भी नाम देना चाहते हो।
तो मैं यहाँ पे माई फेवरेट रख देता हूँ, माई फेव, एंड यहाँ पर सिंपली डन करके एक्सपोर्ट। तो एक्सपोर्ट होने के बाद आप लोगों की जो ringtone है वो आपके आइकन में सेव हो जाएगी, मतलब कि आपके जो ringtone वाला सेक्शन होता है वहाँ पर सेटिंग्स में सेव हो जाएगी। सिंपली ओके, एंड आपको मैं दिखाता हूँ कहाँ पर ये आपको मिलेगी। देखो जो आपका सेटिंग्स है वहीं पर ये आपकी ringtone यहाँ पर आ जाएगी, my favourite के नाम से देखो आ चुकी है। अब इस पर क्लिक करके मैं इसको सिंपली लगा भी सकता हूँ, जो भी मैं आपको यूज़ करना है आप कर सकते हो। वेल इस तरीके से आपकी जो ringtone है वो ऐड हो जाएगी आपके ringtone वाले सेक्शन में, आप अपनी कस्टम ringtone लगा पाओगे। तो उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thank you watching my video.